दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर हम बिना सीलर के लकड़ी की पॉलिश करते हैं, सीलर जो होता है लकड़ी की नस भरने के काम आता है, अगर हम उसके बगैर लकड़ी की पॉलिश करते हैं तो हमारी फिनिशिंग किस तरह की आती है, क्या हाई ग्लॉस में हो जाएगा। तो चलिए वीडियो में देखते हैं। तो मैंने दो लकड़ी के पीस लिए हैं, इसके ऊपर मैं आपको एक पे कलर करके दिखाऊंगा और एक नेचुरल करके दिखाऊंगा बिना सीलर के पॉलिश। तो देखिए, मैं इसमें सिर्फ मेलामाइन ग्लोसी का ही प्रयोग करने वाला हूँ, इसमें किसी प्रकार के सीलर या स्पीड पॉलिश का प्रयोग नहीं करूँगा। तो सबसे पहले हमें लकड़ी के होल या क्रैक हो तो उसको भरना पड़ेगा। उसके लिए हम वुड फिलर का प्रयोग करेंगे, टीक कलर के वुड फिलर का प्रयोग करेंगे इसमें लकड़ी के होल या फिर क्रैक भरने के लिए। होल भरने के बाद में इसको थोड़ी देर सूखने के लिए छोड़ देंगे। सूखने के बाद में 80 नंबर का, ये 80 नंबर रेगमाल है, ये रेगमाल लगाएंगे, पट्टे वाला रेगमाल है ये 80 नंबर का। और इसको अच्छी तरह दबा के लगा लेना है ताकि हमारी लकड़ी पूरी बराबर हो जाए। जैसे आप दरवाज़ा करते हैं तो कहीं पर लकड़ी ऊंची नीची ना रहे, पूरी बराबर हो जाए, जिससे कि आपकी फिनिशिंग और भी बढ़िया आएगी। इसमें आपका थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन लकड़ी कटाई प्रॉपर हो जानी चाहिए, तभी आपकी फिनिशिंग बढ़िया आएगी। तो कटाई करने के बाद में अब हमें लेना है थिनर, जो हम मेलामाइन में यूज करने वाले हैं। देखिए मेलामाइन थिनर है, इसको लेना है और इसको हम कपड़े में थोड़ा सा निकाल लेंगे और इसके ऊपर मारेंगे ताकि इसमें जो डस्ट वगैरह लगी हो वह साफ़ हो जाए, क्योंकि हम इसमें स्पीड पॉलिश का प्रयोग नहीं कर रहे हैं। अगर हम स्पीड पॉलिश का प्रयोग करते हैं तो इसकी ज़रूरत ना पड़ती इसमें। बाकी आप इसका प्रयोग नहीं करेंगे तो कोई इशू नहीं है, कपड़े से इसको अच्छी तरह साफ कर लेना है ताकि कहीं बुरादा वगैरह ना रह जाए। तो देखिए अभी मैंने थिनर ही मार दिया है तो ये पूरा साफ हो गया है। अब इसके ऊपर रेगमाल लगा लेंगे ताकि इसकी जो नस उठी हो वह कट जाए, क्योंकि जब हम पॉलिश या फिर थिनर मारते हैं तो उसकी नस जो है उठ जाती है, तो रेगमाल से वह बराबर हो जाएगी, कट जाएगी, जिससे कि हमारा रंग नहीं उतरेगा बाद में। देखिए इस तरह से 220 नंबर का रेगमाल लगाया है मैंने। तो अभी हमें इसके ऊपर कलर करना है, उसके लिए मैंने लिया है सेना। ये ब्राउन कलर का सेना है, मैं इसके ऊपर ब्राउन कलर करके दिखा रहा हूँ एक पे, और एक पे नेचुरल ही करूँगा। इसको हमें थिनर में ही घोल लेना है क्योंकि हम स्पीड पॉलिश का इसमें प्रयोग नहीं कर रहे हैं। बाकी आप चाहें तो वुड स्टेनर का भी प्रयोग कर सकते हैं, जैसे आपको ब्राउन करना है तो वॉलनट का प्रयोग कर सकते हैं, या फिर आपको अगर ब्लैक टोन पे करना है तो चारकोल का प्रयोग कर सकते हैं। तो मैं इसमें सेना का ही प्रयोग कर रहा हूँ, बाकी किसी स्टेनर का प्रयोग नहीं करूँगा। सेना पाउडर है ये ब्राउन कलर का, इसको लगा के साफ कर देना है तुरंत ही, ताकि जो हमारा रंग है वो नस के अंदर चला जाए। एक हाथ मारने से हमारा इतना डार्क होगा, बाकी अगर आपको और डार्क करना है तो और भी हाथ मार सकते हैं। दोस्तों ये है हमारी E Book, इसमें आपको सभी प्रकार के पेंट और पॉलिश की डिटेल मिल जाएगी विद मटेरियल के साथ में, और इसमें मेरा व्हाट्सअप नंबर भी मिल जाएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल या फिर व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके लिए आपको 99 रुपये देने पड़ेंगे। इसको खरीदने के लिए आप किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर लिंक दिया होता है, पोलीस पेंट करना सीखें, उस लिंक पे क्लिक करना है, सीधा बुक पे पहुंच जाएंगे। उसके बाद में व्यू नाउ पे क्लिक करना है, फिर अपना name, email address, phone number, amount भर के नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और इसको डाउनलोड कर लेना है। कलर करने के बाद में इसके ऊपर मारना है हमें मेलामाइन ग्लोसी, या फिर अगर आपको मैट करना है तो मेलामाइन मैट का प्रयोग कर सकते हैं। देखिए मैंने थोड़ा सा लिया है क्योंकि मेरा थोड़ा ही काम है, या आपको जितना यूज़ करना हो उतना ही बनाए क्योंकि ये चार पाँच घंटे के बाद में ख़राब हो जाता है। ये इसका हार्डनर है, ये एक लीटर में सौ ग्राम हार्डनर पड़ता है और दो सौ ग्राम तक मेलामाइन थिनर पड़ता है। ये देखिए ये है हमारा मेलामाइन थिनर। जैसे आपको आधा लीटर बनाना है तो इसमें सौ ग्राम थिनर मिक्स करेंगे और पचास ग्राम हार्डनर मिक्स करेंगे और इसको इस तरह से मिला लेना है। फिर इसको आप अगर स्प्रे गन से करना चाहते हैं तो स्प्रे से भी कर सकते हैं, या फिर आप कपड़े की गद्दी से भी इसको मार सकते हैं, या फिर आप ब्रश का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो मैंने इसमें कपड़े की गद्दी ही मारी है। पहला हाथ आपको बिल्कुल हल्के हल्के से मारना है ताकि रंग ना निकले। ये देखिए थोड़ा सा निकल गया है। आप इसके ऊपर मारेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। नेचुरल के ऊपर आप जैसे मर्जी मार सकते हैं, कोई इशू नहीं है उसका, क्योंकि नेचुरल में कलर तो कोई है नहीं, लकड़ी ही है ओरिजिनल जो भी है। तो अभी सूखने के बाद में इसके ऊपर डबल कोट मारेंगे, इस तरह से डबल कोट मारेंगे इसके ऊपर। अब इसके ऊपर हमें इसी तरीके से पंद्रह बीस हाथ मारने पड़ेंगे सुखा सुखा के। अगर आप कपड़े की गद्दी से करेंगे तो ये फटाफट ही सूख जाएगा। जैसे आप धूप में करते हैं तो पाँच सात मिनट में ही यह सूख जाएगा। और जैसे अगर आप दरवाज़ा करते हैं तो एक तरफ से आप करेंगे, कपड़े की गद्दी मारेंगे, दूसरी तरफ यह सूख जाएगा। तो आप फटाफट इसके ऊपर कोट अप्लाई कर सकते हैं। तीन चार कोट करने के बाद में इसके ऊपर रेग मार लगा लेना है ताकि जो गद्दी के निशान हो वो कट जाएं। बाकी अगर आप स्प्रे का प्रयोग करते हैं तो उसमें आपको चार पाँच घंटे सूखने के लिए छोड़ना पड़ेगा एक कोट के बीच में। तो इसी तरीके से इसके ऊपर दो सौ बीस नंबर या फिर तीन सौ बीस नंबर का रेगमाल लगा सकते हैं आप। उसके बाद में फिर से वही अप्लाई करना है हमें। अभी इसको मारते ही रहना है जब तक कि हमारी लकड़ी में पूरी शाइनिंग ना आ जाए, तब तक इसको मारते ही रहना है। बेशक आपको पंद्रह से बीस हाथ मारने पड़े, लेकिन इसके ऊपर मारते ही रहना है। तो देखिए इस तरह की फिनिशिंग अभी आ गई है हमारी। ये लगभग दस बारह हाथ मारे हैं इसके ऊपर मैंने। अब आप अभी नस इसकी दिख रही है, देखिए थोड़ी हल्की हल्की नस दिखाई दे रही है। अब इसके ऊपर और भी हाथ मारेंगे हम, क्योंकि इसके ऊपर अभी पूरी शाइनिंग नहीं आई है। और लास्ट में हम कंपाउंड का प्रयोग करेंगे, रबिंग कंपाउंड का, ताकि इसमें जो गद्दी के निशान हो वो पूरे कट जाएं। तो मैं इसके ऊपर चार पांच हाथ और मार लेता हूँ इसी तरीके से, ताकि इसमें शाइनिंग और आ जाए और भी ज़्यादा फिनिशिंग आ जाए इसकी। मैंने रेगमाल लगाया है अभी इसके ऊपर। तो इसी तरीके से इसके ऊपर कोट मारते रहना है जब तक कि आपकी पूरी तसल्ली ना हो जाए कि हमारी पूरी शाइनिंग आ गई है, तब तक इसके ऊपर कोट मारते ही रहना है, जितने मर्जी कोट लग जाए। और इसमें आपका कोई ज़्यादा खर्चा नहीं होना है, बिल्कुल नॉर्मल खर्चे में यह पॉलिश हो जाएगी। इसमें किसी हमने ज़्यादा मटेरियल का प्रयोग नहीं किया है। जैसे आप दरवाज़ा करते हैं तो आपका एक लीटर में ही आपका दरवाज़ा फिनिश हो जाएगा, इस तरह की फिनिशिंग आ जाएगी। बाकी इसके ऊपर अगर आपको और भी ज़्यादा शाइनिंग चाहिए तो आपको इसके ऊपर कंपाउंड करना पड़ेगा। अगर आपको इस तरह की शाइनिंग चाहिए तो इसके ऊपर रबिंग कंपाउंड करना होगा। कंपाउंड कैसे किया जाता है उसकी वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे पड़ी हुई है, तो ऊपर आई बटन में देखिए आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं कंपाउंड कैसे किया जाता है।